राम राम किसान भाईयों आप सभी को मेरा नमस्कार उमीद करता हूं आप स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे मित्रों चुकी इस समय आप पीछे देखिए नीम का पेड़ है यह मेरे द्वारा लगाया गया है अच्छी बात है आज मैं आप से चर्चा करूंगा कि इस समय बहुत नीम कोड़ी को इकठा कर लें और जाकर के उसे तेल बनवा लें बहुत जगे पेस्विधाय खतम सी हो गई है बहुत तारे किसान कहते हैं कि सर कुछ ऐसा हो कि तेल हम नहीं बनवा पा रहे हैं तो नीम को कैसे उपयोग कर सकते हैं यह वीडियो में उनके लिए बता रहा और चीजों की खेती करते हैं जिनके पास नीम का पाउधा तो है वो तेल नहीं निकलवा पाते फिर भी वो चाहते हैं कि नीम के वज़त से हमारा पेस्ट मेनेजमेंट हो किट कंट्रोल हो उनके लिए विशेस तरह से विशेस वीडियो में बना रहा हूं आप इस वीडियो यानि बहुत पैसा नहीं नीम आपके घर का है तो सब कुछ फ्री है और नहीं तो दस पंदर रुपे किलो यह दिनीम कोड़ी मिल गई तो यह समझ लीजिए कि पचास से साथ रुपया पर एकड़ के खर्च से आप एक एकड़का इस प्रे कर लेंगे और सबसे सांदार यल करके इसकी टहनिया इसकी छाल कोई भी नुक्षान दैक नहीं होती सब के आयरोद में सबके महत्वें और सभी काम लाइक होते हैं लेकिन आपको जान कहरानी होगी कि नीम का तेले दी नहीं उचकर पार है तो भी आप चाहें तो बड़े आराम से इससे किट ना सक बना सकते हैं यह नीम के द्वारा जो मैं आज बता रहा हूं नीबोली के अर्क का मिस्दड़ करके इस प्रे का जो तरीका मैं बताऊंगा उससे किवल कीट ही नहीं कीट में हर प्रकार के कीट या चाहे माइट हो थ्रिप्स हो सफेद मक्खी हो या गिडार हो इस तरह के कीट तो कंट करें एक एकड के इसाब से मैं आपको यह घोल बता रहा हूं एक एकड़ के हिसाब से लगबग एक एकड़ के लिए पांच किलो इसका फल इस्तेमाल करें, पांच किलो निपकवड़ी को इकठा कर लें, इसे आप चाहें तो शुखा करके कई सालों तक रख सकते हैं, तो इसे आपके उपर डिपेंड है, जादे मातरा में हो तो इसको सु सुखाने के बाद या इस दौरान आपने फसल लगा रखे जैसे बहुत ताये लोग भी मिर्च की खेती करेंगे तो उसके भी माइट और थिप्स का बहुत ज्यादा प्रकॉफ होता है तो उसके लिए आपको क्या करना है कि पांच किलो निम कोडी को ले लेना है इसको और ले या मिक्सर में ग्लेंड कर सकते हैं आप इसको यानि एकदम धूर नहीं बनाना है लेकिन चूरा तयार कर लेना है चूरा जब पांच किलो का तयार हो जाए तो इसे प्लास्टिक की बाल्टी में 24 घंटे के लिए लेकर के भींगा दीजिए उसे चलाते रहिए जब आप इस सूती कपड़े का डबल लेयर सूती कपड़ा बनाए उसे आसानी से खुब बढ़िया से चला करके आथों से चान ले अब जब चानेंगे तो इसको आप दबा दबा करके इस तरह से मुठी से बिलकूल चान ले और जो पानी इस्तेमाल करना है पांच किलो में कम से कम 20 तो यहां उसमें और भी जब तक निकले निकालिये यानि जब तक उसमें से निकले यानि यह क्रिया आप तब तक कर सकते आ इसको निखूसमें! फिर जब उसमें डालेंगे आप पानी तो फिर वो सफेद हो जाएगा ये क्रिया आप तब तक कर सकते हैं जब तक आपका पानी सो लिटर ना हो जाए सो लिटर पानी ऐसे आपको निकाल के तयार कर लेना है और जो नीम का बचा हुआ वेस्टेज है जिसे आप कहेंगे कि अब ये खली बच गई है उसे फेके नहीं उसे छाय में सुखा लेजिए या फिर ऐसे सुखा लेजिए वो बहुत बढ़िया काम करेगा नीमा टोट के ल लगते हैं आपके खेतों में गिटार काटती है बहुत सारे जगे में पहला किहते हैं लोग की कीट काट दे रहा है भत सारे लोग न्इम केक उच करते हैं उससे कई गोना टगडा ये झाताय तयार होगी और इसे आप तयार कर लें और इसको रख ले ऑर इसे हुआ की AJC lung आप इसका चिट्टा आंतिम जुताई पर चिट्टा दे करके बुआई कर लिए उसमें एक फायदा होगा दूसरा फायदा जो नीम के अर्क का इस्प्रे में बता रहा हूं एक तो ये खर्चा जीरो है 100 लिटर पानी को एक एकड़ में एक एकड़ की फसल में खुब बढ़ि हमारे बहुत सारे किसान भायों ने इसका चीकिया है उनके रिजल्ट कर देने वाले थे तो ये जौंगा कि इसको एक बार इस्तिमाल जरूर करिय करेंगे चैन्य को बता लावा और बी कोई दिक्कत होती है तो आपमें nine-nie-six. 1147-111 पे फोन कर सकते हैं बने रहे जहर मुक्त खेती के तरप ताकि ये धरा आने वाले पीडियों के लिए भी बची रहे